जिससी काड़ मेरे सारे प्रावनु तो होप सब ठीक होणगे तो आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं IQ टेस्ट बारे सबको पता चली क्या होगा वीडियो के टाइटल से कि किस टोपिक के बार में वीडियो है तो आज हम हिंदी पोलने की ट्राई करेंगे तो अगर थोड़ा व questa mis recherche होया तो Exp garlic कर लिए फैर हमारा हिंदी थोडा सही नहीं चलता है चलो अप्ला चल्ड़ कर दे में जार जा है तो वीडियों बनाने जा रहे हैं ऐक्लिस के बारे में और जिन जिन बहें हमारे देखत को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक देखें अगर जिनोंने आर्मी में आना आया जिनको उनके लिए बहुत ही एफेक्टिव वीडियो होने वाला है जिनको इसको पूरा देखना शुरू से एंड तक देखना और एंड में हम वीडियो भी वह दिखाएंगे कि कि इस पिक्वेश्चिन आते हैं उसमें हम दखाएंग कि इस ताइब क्कूसेन आते हैं उस टैब में कैसा ओसका सिलुशन होता है हमारे पार से वीडियो है कि दोस्ते के बाई क्या आया है उसका भी हम वीडियो दुखांगे इंग्लिश में बताएगा वह सब को इंफ्रमेशन कैसी समझना किस टाइटल को तो वह भी वीडियो एंड तक देखना है इसको पहले अ इंदर आम वह डाल देंगे आपको वह भी तो जो चैनल पर नहीं हैं वो सब्सक्राइब कर लें और इसके आर्मी के बारे में पहले भी हमने बहुत वीडियो डाली हुई है चैनल पर तो वो भी सारी जाकर चेक करें और उनके बारे में इंफ्रोमेशन आपको में जाएगा आर्मी के बारे में बहुत इंफ्रोमेशन है और उसके इलावा किसको question हो तो हमारे Instagram पर हमको message करें, follow करें तो हम आपको देंगे आपके question answer आपको जो भी चाहिए हम आपको information guide करेंगे इस नहीं कर सकते हैं तो इस वीडियो को शुरू करते है IQ test, IQ test क्या है? IQ test बहुत जोरी है French Army में होने के लिए IQ test है जिसमें आपका मतलब mentality का पता चलता है, आप कितने intelligent हैं, किस level तक है, आपका intelligence कितने level तक है, वो check करते हैं और उसका check करते हैं, mathematics question होते हैं, mathematics में होंगे, English होंगे, जिसको मतलब math जिनका अच्छा है उनके लिए तो बहुत सही है और जिनका मैं थोड़ा नहीं सही है, वो इस वीडियो को देखें, और थोड़ा बहुता काम चलाओ काम चल जाएगा, तो chance हैं, तो देखने के देखने के और उसके बाद देखें, सीखने के आपको हो, हो जाएगा इतना मुश्किल नहीं है, थोड़ा बोता, बस प्लस माइनस का चक्कर है, और जो रगटा होगा होता है, वही है बस में, इतना मुश्किल भी नहीं है जैसे इंको अच्छाए देखो, समझो क्या मतलब, जिस्ट क्वेस्टन ही आते है, उनको कुछ टाइटल होता है, उनका मतलब एक टेकनिक होती है, समझने की, उनको समझना पड़ता है, किस टाइप से क्वेस्टन आ रहे हैं, किस क्वेस्टब की नहीं है, अगर वो आपको क्वेश्चन को अची तरह से देखें किस तरह को समझें क्योंकि टाइम इतना नहीं होता आपको फोटी के असपास क्वेश्चन आएंगे और आपको 35 देने पड़ेंगे अंसर उनके और कुछ 15 गलत हो तो गेम खा उदर ही पड़ जाता है वो अच्छे से वीडियो देखें करें तो में आर्मी फ्रांस में इसके और बारे में बहुत वीडियो बनाई गई हैं लोगा ने बहुत डाली है किसी ने पता नहीं क्या का डाला है कुछ कोई डाला है पता नहीं हर किसी के अपना हम किसी के बारे में कुछ नहीं बोलेंगे हम को हम तो आर्मी में हैं लिखा होगा A, B, C, D, 1, 2, 3, का पूरा क्वेश्चन लिखा, 10 मिनिट की वीडियो है, तो उसको पूरा देखें, चक करें एंड तक, और एंड के बाद हम कुछ बाते करेंगे, क्या क्या सिस्टम था, उसके बारे हम आपको खुछ से ओंको और थोड़ा नोलेज देंगे, तो 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, left-middle-right, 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 so we need 3 to the right. In this one I know the correct answer is this one, and you could say there is some kind of symmetry, I'm not sure how to express the rule, but I'll just be satisfied with clicking G. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, left, middle, right, left, middle, right, left, middle, right, 3 to the right. Here the horizontal line goes from top, middle, bottom, and the vertical line goes from right, middle, left, so we need left and bottom. In this one we have movement in the matrix, and the movement or the rule applies from top left and then in the reading direction to the right, and when we finish a row we start on the next row. So we have the first little box here moves from this cell, right, right, and then it starts over on the next row, middle, right, next row, middle, and it ends up in the last cell of the matrix. The other little box moves in the opposite direction, so it goes from last to first, so we have the first one and the last one represented. Here we have three figures, and each figure is represented once in each row and in each column, so we need a circle here to represent it once in the column and in the row. In this one, I know the correct answer is H, I'm not sure why, but you could say there is some kind of, here, when we go from left to right, things are preserved, and when we go from top to bottom, things are mirrored, well, it's H anyway. In this one we have the middle section is a combination of the left and the right, so this one and this one combines into this one. So we have a triangle here and we need this triangle to combine, so it's A. Here we have a rule from left to right, we have a triangle and something happens, and we have a triangle again, a circle, something happens, and some kind of circle again. So we have a square and we need a square. Here we can see there is some kind of stretching in the vertical direction, here they are stretching in the horizontal direction. Here we have both a vertical line and a horizontal line, so they are stretching in both directions. So we go from a small square to a large square. Here we have this kind of 1, 2, 3, 1, 3, 2, where each number is represented once in each row and in each column. So in this column, for instance, the middle column, we have 2, 1, 3. Here we have, in the right column, we have 3, 2, and we need 1. Then we have to decide between these three, and then we can look at the direction of the lines that go. So each direction is also represented once. So we have diagonal, vertical, horizontal, vertical, horizontal, diagonal. Here we have horizontal, diagonal, and we need vertical, so as if. Here we have a shape of two leaves, and they move apart from each other when we go from left to right. So they start here, move one apart from each other, or two, and then one more, or two more. And we have this one, they move apart from each other, and they end up here. In this one, you could say that the left one and the right one combine into the center one. But we have to have some kind of rule for what happens when a part of the drawing is represented both to the left and to the right. And you can express this in various ways, but one way to express it is that each part of the drawing is represented either zero times or two times. Not once, not three, but zero or two. And actually this rule would apply if we start with any two of the three cells in a row or in a column. So let's try it. If we start with this one and this one and want to make this one, then we have the vertical line is here and here. So it's already twice, so it's not going to be a third time. This line here is represented once here. It's not on this and this cell, so it must be on the last one to be represented twice. So let's apply this rule from, let's say, here, here, and then to here. The horizontal line is represented already twice, so it's not going to be here. These diagonal lines are once here, they are not here, so they must be over here. And we end up, if we check everything, with this figure. In this one we have also some kind of combination of this cell to the left and this cell to the right combines into the middle cell. And if we combine this one and this one, we get this one. So here we have something that combines with this one to get this one, that would be H. In this one we have action from left to right or rule from left to right. We have three different shapes and they can either be empty or filled out. So we start with, when we are in this column, we start with a filled out shape. Then we have another shape that's empty. And then the enter shape repeats. And inside we have the third shape that's not in the first or second place. So we have a square here because we have a circle and a triangle in the first and second cell. So we start here. In the next row we have a filled box. Then we have a circle. The empty circle repeats. And then we have a triangle because there's not a triangle here or here. So here in the last row we have this square that repeats. And it's going to be filled up with a circle because we don't have a circle here or here. So we have E. In this one the rule applies once again from the top left, then the next one, then the next one to the right. And then we go down here just as if we were reading a book. And we have movements. This little box moves in the clockwise direction around the circle. So it starts here, moves here, and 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 it ends up, up here. And this one we once again have some combination rule. This one combines with this one to get this one. This one combines with the last one to get the middle one. If we check everything out, this one combines with this one to get this one. So we need something to combine with this one to get this one. That would be the dot. Here we once again have movement in the matrix. And the rule applies from top left to down right by going horizontally. And we have two squares, and they are combined like a worm. So it moves also from top left to down right. And so we have this worm, goes from here to here, and then it starts over in the next row. It's here, moves right, and then it starts over in the next row. And when we come down here, well, we kind of have to assume, I guess, that it starts all over. Then it's going to fit in nicely with this one. So we have... Yeah, so everyone has seen the video. So I hope that everyone will feel good. So yeah, this test is very main. As you can see the video, this type of question comes from here. As you can understand the system, it goes up and down and down. So finally, it has been told to you. So it's a tough one that you have to understand. So if you can see the video properly, then you will get the information. And once you have to understand, you will be able to bounce back so that you can get the information in the next row. The main work is, if you will fail, you will otherwise run. But you will have to do this with a little bit. All of this work is to learn. So let's be able to do this again. क्यों टेस्ट और इंटर्वीं में आता हैं इंटर्वी जूरूरी होताया और फिजी जीदेटिक भीडियो करेंगे रॉनिंग च्रफ के बारे में रॉनिंग टेस्ट के बहूँ वह बहुंन जालेंगे बहुत जलिदी तो इस वीडियो को certains न verstehen gotta चैनल को सब्सक्राइब किया करो अगर बंदे को मोटिवेट नहीं मिलें तो क्या से आप आइमी होल वीडियो डाले में दालेगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो Is комп, क्फॉरर लाइक, क्वेट करो और किस किस ट्रेफ के वारे मैं वीडی चाहते हों तो वो भी बता जया करो और हम बहुत वीडियो डाउनलाट कर रहे हैं हमारे क्या बोलते हैं초 वह कंस के लिए भी तो हमने चीमस की और दालनी बाकिए स्ञट्च लिए और दो बड़ी वीडियो और चाहिसे दोटो को दो डालतों उसको भी स्पॉर्ट करना चाहिए अदमी को और उसो और आईकि में हैं उसका सुस्क्ट्राइब करेंगे हुआ नेशनाटी के लोग हैं, हर नेशनाटी के लड़के ढूंड के आपको इंटर्वियू करा देगे हम, बट चैनल को लाइक करो, सुब्सक्राइब करो चैनल को अच्छे से, और इस्टाग्राम के फोलो करो, फोलो करो इस्टाग्राम पर, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रह झाल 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 झाल